हेलो फ्रेंट्स आज की वीडियो विंका प्लांट की कटिंग के उपर है जो कटिंग मैंने ग्रोखी थी वो जर्मिनेट हो गई है तो उनको हम ट्रांसफर करेंगे कटिंग को जल्दी से जल्दी हमें ट्रांसफर कर देना चाहिए जो कटिंग मैंने पहले ट्रांसफर कर दी उनका अपडेट आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी और जो उसी पॉर्ट में लगी रहने दीती तो वीडियो में अफ टक जरूर बने रहीएगा हाईब्रीड सदाबार की कटिंग आप लगा सकते हुए पोदे आसानी से फ्री पर में ही घर पर तयार हो जाते हैं इनको खरीदने की ज़रुवत आपको नहीं पड़ेगी सर्दियों में ये पोदे सुस्त हो जाते हैं गर्मियों में इनका सिजन होता है लेकिन सर्दियों में बहुत मुश्किल से ये पोदे बच पाते हैं तो इसलिए मैंने कटिंग लगा ली थी अपने प्लांट की जितने भी मेरे पास इसकी वराइटी थी कलर थे लगबग सभी की मैंने कटिंग ग्रो करने की कोशिश की है कुछ पर फूल अभी नहीं आ रही है कुछ पर आ रही है और सारी कटिंग मेरी आसानी से ग्रो हो गई बारिश जैसे आई थी तभी मैंने इनकी कटिंग लगा ली थी रेत में इसका रिजल्ट काफी अच्छा रहा मिट्टी में स्लो रहता है बहुत जर्मिनेट तो हो जाती है लेकिन ज्यादा अच्छी ग्रोथ होती है वह मिट्टी में नहीं होती है वह होती है सैंड में देखिए रूट भी कितनी अच्छे से इसमें आई हुई है यहां तक रूट आ गई है इसकी और काफी बड़ी बोटल है यह इसमें बहुत अच्छे से ग्रोव कर रही है यह सारी कटिंग जितनी भी है मेरे पास तो यह तो मैं इसी में रहने दूँग तो इसको तो हम साइड में रख देते हैं यह मेरी कुछ कटिंग है इसमें मैंने सबसे पहले कटिंग ग्रो की थी और कुछ कटिंग इसी में छोड़ दी थी और कुछ मैंने ट्रांसफर कर दी थी तो जो कटिंग मैंने ट्रांसफर की थी पोट में उनका साइज आप देख स लगप टो इसकी ग्रोथ कितनी अच्छे से हो रही है और यह वाले पोड़े आप देख सकते हो इनकी चंडीशन क्या है यह इसी पोट में से ट्रांसफर करके मैं ने यह वाला पोड़ा लगाया था और इसकी ओवर वला गुरॉथ आप देख सकते हो तो बड़े पोड़ में जल्दी से जल्दी आपको ट्रांसफर कर देना चाहिए, पोधों को उन पे अच्छे से ग्रोथ होने लगती है, और इस तरह से फूल भी आने लगते हैं, तो यह रिजल्ट रहता है, तो मैं इनको भी ट्रांसफर करने वाली हूँ आज, जो खाले गमले मेरे पास पड़े हुए, काफी बड़ा पोट है यह कटिंग को, मैं उसमें ट्रांसफर कर दूँगी, कुछ कटिंग इसमें भी लगी हुई है, इस वाले कलर की कटिंग काफी अच्छी रही है, सभी पे अच्छे से फूल आ रही है, और यह वाला भी मेरा जर्मीनेट हो गया है, क्योंकि यह मैंने मिट्टी में लगा दिया था, तो इसको भी हम ट्रांसफर करेंगे, इसका रिजल्ट आप देख सकते हो, रेत वाले पोदों का रिजल्ट आप देख स सभी के पास कोकोपीट अवेलेबल नहीं होती है, तो इसलिए आप रेत में लगा सकते हो, रेत आसानी से मिल जाती है, कहीं पर भी जहां पर कंट्रक्शन का काम चल रहा हो, वहां पर आप ट्राय कर सकते हो, तो हम लगाना शूरू कर देते हैं अपनी कटिंग को, जड़े कितनी अच्छे से बनी हुई है, इनमें पोदे बनकर तयार हो रहे हैं, और इस तरह से मैं इनको ट्रांसफर करती जाओंगी, अलग अलग प्लांट की कटिंग है, अभी तो मैं इनको इसी पोट में लगा रही हूँ, थोड़े थोड़े गैप पे हम इनको लगा देंगे, ट्रांसफर कर के नई पोट दे देंगे, क्योंकि सर्दी आने वाली है, सर्दी एक लिए भी मुझे गंले चाहिएंगे, तो इतने गंले नहीं है मेरे पास, जो सर्दी के फ्लावरिंग प्लांट है, वो भी मुझे खरीद के लेके आने हैं, तो इसलिए यह वाला पोदा द तो यह देखिए मैंने इन पोदों को ट्रांसफर कर दिया है आगे आने वाले टाइम में इसका पडेट भी आप लोगों को मिलता रहेगा गमले की पैचान रखेगा आप और यह वाला पोठ है मेरे पास इसमें तुलसी का पोदा लगा हुआ था लेकिन यह सूख गया अपने पत्ते इसके सूख गए लेकिन मैंने इस तरह से क्रश करके देखा तो इसकी टहनी नीचे से क्रीन है देखिए तुलसी का पता नहीं चलता है कि वो सूख गई है या फिर वो गीली है तो मैंने इसको ऐसे ही रहने दिया जहां से मुझे सूखी ब्रांच लगी वो मैंने ज्यादा सर्दी में तो यह सूक भी जाती है तो इस मोस रोज को हम निकाल लेंगे बहुत ही ब्यूटिफुल लगती है और इस प्लांट में हम इसको लगा देंगी काफी अच्छी हो रही है मारी मोस रोज मेने मोस रोज को इस अपने मनी प्लांट में लगा दिया है यह बहुत खुशूरत लगेगा देखनेमे और बहुत ही प्यारा लगेगा जहां पर नमी होती है महीं पर मोस रोज अग जाती है तो जादा नमी होने की वज़े से मेरा यह तुलसी का पोड़ा मित्टी को चेक करके हमें पानी डालना चाहिए नहीं तो पोड़ा इस तरह से खराब हो जाता है तो तुलसी के पोड़े में आपको केरो तो इसमें ग्रो करूंगी दो क्यों नहीं है तो इस सपेस को नहीं मिल पाएगा और कुछ कुछ टाइम के बाद में लिक्वड फर्टिलाइजर का यूज करूंगी उसका वेडियो भी आप लोगों के साथ में शेयर करूंगी बाकी की कटिंग मैं इस बड़े वाले पोट में ही लगा दूंगी क्योंकि इसमें अभी स्पेस है कटिंग इतनी जादा बड़ी नहीं है और गमले भी मेरे पास इतने खाली नहीं है मैं इतने सारे गमले कहां से लेकर के लाओं क्योंकि सर्दियों के पोदे भी आने लगेंगे अब तो वो भी मुझे लगाने है तो इसलिए एक पोट में ही मैं इनको ट्रांसफर कर रही हूँ जिसमें पहले लगाए हुए है उस इसमें और पूरी दूप इसको मिलती रहनी चाहिए तभी हमारे हाइब्रीड सदाबार के कटिंग जो है और पोदे हैं जो वो सर्वाइव कर पाते हैं नहीं तो ये डाइबैक हो जाते हैं इनके सूकने का एक करण यही होता है बस अगर ये केर आप इसको मेंटेंड कर ले वीडियो में उमीद है कि इस बार ठंड भी जादा ही होगी लग तो यही रहा है बाकी देखते हैं आने वाले टाइम में धूप रोज निकलती रहे तो यह पोदे अच्छे से सर्वाइव करते रहेंगे पानी का मुझे ध्यान रखना पड़ेगा क्योंकि प्लास्टिक का प्लास्टिक के पोट में बहुत टाइम तक नमी होल्ड होके रहती है तो इसको पानी दूंगी मिट्टी को चेक करके पानी देना है आपको भी इसी तरह से इसका ध्यान रखना है तो यह थी आज की वीडियो उमीद है आपको यह कटिंग मेरी पसंद आए होगी आगे इन क क्या रिजल्ट रहेगा आने वाले वीडियो में आप लोगों के साथ में शेयर करती रहोंगी तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो